Hello friends, welcome to our YouTube channel Brain4Code Learning. तो आज का जो हमारा टॉपिक है iOS app development के अंदर, वो है कैसे हमने table view controller की हेल्प के साथ डेटा को डिस्प्ले करवाना है। मगर इस बार जो डेटा मॉडल हम यूज़ करेंगे वो बेसिकली एक डिक्शनरी की एरे होगी। कहने का मतलब नंबर ऑफ एलिमेंट्स होंगे एरे के अंदर एज ए डिक्शनरी। तो फ्रेंड्स स्टूडेंट, इसके रिलेटेड हम पहले भी काफ़ी सारे video tutorial जो है इस चैनल के ऊपर अपलोड कर चुके हैं। तो चलिए जल्दी से मैं आपको एक बार फिर से रिवाइज कर देता हूं कि बेसिकली table view controller है क्या। iOS में आपको एक क्लास मिलती है टेबल को जनरेट करने के लिए UI table view। तो बेसिकली इसको table view को मैनेज करने के लिए एक हमारे पास table view controller भी अवेलेबल है जिसको हम कहते हैं UI table view controller। आप चाहें तो UI table view controller को भी यूज़ कर सकते हैं या फिर UI table view class को भी यूज़ कर सकते हैं। तो बेसिकली UI table view एक क्लास है जो सब क्लास है इस मेन जो हमारा table view controller है उसकी। तो table view controller का काम क्या है? UI table view controller का यही काम है कि आपके जितने भी टेबल के रिलेटेड लॉजिक्स हैं उनको जो है हैंडल करना, जितना भी डेटा डिस्प्ले करवाना है या डेटा के डेटा के ऊपर जो ऑपरेशंस परफॉर्म करने हैं टेबल के अंदर, वो सारे जो है UI table view controller जो है मैनेज करता है। तो चलिए यहाँ पे मेरे पास एक रनिंग एग्जांपल है, आप देख पा रहे हैं मेरे पास यहाँ पे सिमुलेटर के अंदर मैंने एग्जांपल जो है आपको दिखाई है। इसके अंदर हमने सबटाइटल स्टाइल का जो एक टेबल है वो यूज़ किया है, साथ में table view controller को यूज़ किया है, और जो डेटा मेरे पास निकल के आ रहा है वो बेसिकली यहाँ पे आप देख पा रहे हैं आईफोन 6s और साथ में उसका सबटाइटल प्राइस है। तो ये डेटा जो है मैंने एज ए डिक्शनरी एरे की एक डिक्शनरी यूज़ की है, उसमें से डेटा को फेच करवाया है। तो इस तरीके की एग्जांपल आपने कैसे डेवलप करनी है वो आज हम सीखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स Students, मैं इस प्रोजेक्ट को सबसे पहले क्लोज कर देता हूं ताकि एक नए प्रोजेक्ट के साथ शुरुआत कर पाएँ। इसको मैं स्टॉप कर देता हूं। मेरा जो प्रोजेक्ट है क्लोज हो चुका है। अब हम यहां से फाइल न्यू और यहां से एक प्रोजेक्ट को जो है इम्प्लीमेंट करना स्टार्ट करेंगे। तो ये जो ऐप होगी ये किस तरीके की होगी, ये होगी सिंगल व्यू ऐप। तो चलिए इसके ऊपर सेलेक्ट पहले से ही है, इसको मैं नेक्स्ट कर देता हूँ। अब हमने यहाँ पे अपने एप्लीकेशन का जो नेम है वो प्रोवाइड करना है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ table view controller example 6।
अब यहाँ पे जो लैंग्वेज हमने यूज़ करनी है वो है स्विफ्ट। तो चलिए इसको मैं नेक्स्ट कर देता हूँ। बाकी सेटिंग्स जो है हम डिफ़ॉल्ट रहने देते हैं और यहाँ पे एक फोल्डर क्रिएट कर लेते हैं ताकि सारा प्रोजेक्ट का जो सोर्स कोड है वो इस फोल्डर के अंदर सेव हो पाए। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ table view controller dictionary one. तो चलिए इसको मैं फोल्डर को क्रिएट कर देता हूँ, सारे प्रोजेक्ट को इसके अंदर क्रिएट कर देते हैं। तो मेरा जो प्रोजेक्ट है वो यहाँ पे जो iOS application की एग्जांपल है वो उसका प्रोजेक्ट क्रिएट हो चुका है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बिल्ड सेटिंग के अंदर मैंने जो वर्जन यूज़ किया है स्विफ्ट का वो है फाइव और जो XCode मैं यूज़ कर रहा हूँ इस एग्जाम्पल के लिए वो है टेन पॉइंट टू। तो अब हमारा जो नेक्स्ट स्टेप है वो है मेन डॉट स्टोरी बोर्ड के अंदर आपने जाना है और बाय डिफ़ॉल्ट जो आपके पास व्यू कंट्रोलर अवेलेबल है इसको सिलेक्ट करना है इस तरीके से और इसको डिलीट कर देना है आपने, क्योंकि हमने अपनी ओर से एक नया व्यू कंट्रोलर यूज़ करना है, वो है टेबल व्यू कंट्रोलर। तो अब हमारा जो नेक्स्ट स्टेप है इस व्यू कंट्रोलर की जो डिफ़ॉल्ट जो कंट्रोलर क्लास है इसको भी हम डिलीट कर देते हैं यहाँ से। अब हमने अगला स्टेप क्या करना है, इस लाइब्रेरी आइकॉन के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपने टेबल को सर्च करना है। जैसे ही आप टेबल को सर्च करेंगे हमारे पास तीन एलिमेंट्स, तीन ऑब्जेक्ट्स निकल के आए हैं, table view, table view cell. मगर यहाँ पे हम जो ऑब्जेक्ट यूज़ करेंगे, जो यूआई एलिमेंट यूज़ करेंगे वो है टेबल व्यू कंट्रोलर। तो चलिए इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देते हैं स्टोरी बोर्ड के ऊपर। अब हमारा जो पहला स्टेप है वो है यहाँ पे आपने क्लिक करना है इस सेल के ऊपर, टेबल व्यू सेल के ऊपर। इसको रीसाइज आप यहाँ से भी कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पे साइज इंस्पेक्टर में जाने के बाद यहाँ पे डायरेक्टली जो रो की हाइट है वो प्रोवाइड कर सकते हैं। इसी तरीके से आपने टेबल व्यू को सिलेक्ट करना है और इसकी भी जो रो हाइट है इसको आपने हंड्रेड कर देना है ताकि इसकी बाय सेटिंग आप इसकी रो जो है वो uh, यहाँ पे डिफाइन कर पाएँ। तो चलिए अगला स्टेप क्या है, आपने इस सेल को सिलेक्ट करना है और इसके आइडेंटिटी इंस्पेक्टर, सॉरी यहाँ पे एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर के अंदर आपने जाना है और इसका जो स्टाइल है वो आपने सब टाइटल कर देना है ताकि आप एक टाइटल और साथ में एक सब टाइटल जो है वो डिस्प्ले करवा पाएँ जैसे ही आप डिक्शनरी में से डेटा को फैच करवाते हैं। तो यहाँ पे हर एक सेल का आइडेंटिफायर हम यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैं आइडेंटिफायर का नेम लिख देता हूँ सेल। आप कोई भी नेम यहाँ पे आइडेंटिफायर के अंदर यूज़ कर सकते हैं, सेम नेम को आपने कोडिंग के अंदर यूज़ करना है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस तो हमारे पास यहाँ पे आ चुका है। अब हमने इस टेबल व्यू कंट्रोलर को कंट्रोलर क्लास के साथ बाइंड करना है, तो उसके लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे प्लस वाले बटन के ऊपर। अब आपने न्यू फाइल के ऊपर क्लिक करना है और कोको टच जो क्लास है हमारी उसको यहाँ पे ऐड करेंगे। अब हमने यहाँ पे क्लास का जो नेम है वो आप अपने अकॉर्डिंगली यहाँ पे प्रोवाइड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ माई TableViewController, और ये सब क्लास होगी UItableviewController की। ये बात आपने ध्यान में रखनी है कि जो ये क्लास है ये सब क्लास होनी चाहिए UItableviewController की, तभी हम उसको यू TableViewController के साथ बाइंड कर पाएंगे। अब हम इसको नेक्स्ट कर देते हैं। हमारा अगला स्टेप है इसको क्रिएट करेंगे। तो चलिए यहाँ पे हमारी जो क्लास है वो बन चुकी है। इसको मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ इस फोल्डर के अंदर। अब आपने मेन डॉट स्टोरी बोर्ड के अंदर जाना है और इस TableViewController को आपने सिलेक्ट करना है और इसके जो आइडेंटिटी इंस्पेक्टर के अंदर आप देख पा रहे हैं कस्टम क्लास, इसके अंदर आपने जैसे ही माई लिखेंगे पूरी क्लास का जो नेम है अपने आप यहाँ पे टाइप हो जाएगा। इसको आपने सिलेक्ट करना है और एंटर प्रेस करना है। अब हमारी जो क्लास है वो इस TableViewController के साथ बाइंड हो चुकी है। अब हमने इस TableViewController को सिलेक्ट करना है और इसके एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर में जाने के बाद यहाँ पे आप इज इनिशियल व्यू कंट्रोलर इस तरीके से आप इसको हम सेट कर सकते हैं ताकि जैसे ही आप ऐप को रन करें तो सबसे पहले आपका जो एलिमेंट यूआई एलिमेंट जो व्यू कंट्रोलर जो डिस्प्ले हो वो हो TableViewController. तो अब हमारा जो नेक्स्ट स्टेप है कोडिंग। तो कोडिंग करने के लिए हम my table view controller class के अंदर जाएंगे। मैं यहाँ पे थोड़ा सा इसको हाइड कर देता हूँ साइड वाली विंडोज़ ताकि आप कोड को ईजिली देख पाएँ। तो सबसे पहले जो कमेंटिंग लाइन है उनको मैं डिलीट कर देता हूँ ताकि आप कंफ्यूज ना हो कि इतना सारा कोड कैसे पहले से टाइप हुआ हुआ है। तो यहाँ पे मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। तो पहले सबसे पहला आपका जो स्टेप है कोडिंग के अंदर वो है आपने एक एरे क्रिएट करनी है जिसके अंदर आप डिक्शनरी के जो एलिमेंट्स हैं उनको सेव करवा पाएँ। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे लिखूंगा वॉर। अब मैं यहाँ पे जो मेरी एरे है उसका नेम लिखेंगे। अब हमने यहाँ पे दो स्क्वायर ब्रैकेट्स यूज़ करनी है और उसके अंदर जो है आपने एक डिक्शनरी डिफाइन करनी है जो किस टाइप की होगी। पहला जो उसका आपको पता ही है डिक्शनरी कैसे वर्क करती है, तो ये बेसिकली की वैल्यू पेयर के अंदर काम करती है। जैसे आपकी कोई भी वर्ड है उसका पर्टिकुलर मीनिंग होगा। तो चलिए यहाँ पे हमने पहला जो की है उसकी वो किस टाइप की होगी, स्ट्रिंग टाइप की, और अगला जो इसका वैल्यू होगी वो होगी एनी टाइप की। कहने का मतलब हम स्ट्रिंग भी यूज़ कर सकते हैं वैल्यू में, इंटीजर भी यूज़ कर सकते हैं, आ, किसी भी तरीके का डेटा टाइप है वो हम इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए इसको लास्ट में आपने राउंड ब्रैकेट के साथ बंद करना है ताकि ये एक एम्प्टी एरे क्रिएट हो पाए। अब हमने इस एरे के अंदर जो डेटा है वो फीड करना है। तो डेटा फीड करने के लिए हम व्यू डिड लोड जो मेथड है उसके अंदर जाएंगे और यहाँ पे लिखेंगे अपनी एरे का नेम और उसके बाद में अपेंड करेंगे डेटा। तो डेटा बेसिकली कहाँ से आएगा, वो बेसिकली हमारी जो डिक्शनरी है वहाँ से आएगा। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ स्क्वायर ब्रैकेट, और इसके अंदर जो हमने एलिमेंट्स हैं वो डिफाइन करने हैं। तो वो कैसे डिफाइन करने हैं, सबसे पहले यहाँ पे मैं एक एलिमेंट डिक्शनरी का ऐड करता हूँ। सबसे पहले उसकी की क्या होगी, मोबाइल का नेम, और उसके बाद में उसकी वैल्यू क्या होगी वो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ आईफोन 6s। तो चलिए इसी तरीके से दूसरा पेयर भी क्रिएट कर लेते हैं। दूसरा पेयर होगा प्राइस, उसकी की, और साथ में उसका जो प्राइस है वो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ फिफ्टीन थाउजेंड। तो चलिए अब हमारी जो एरे के अंदर पहला एलिमेंट क्रिएट हो चुका है। हमने डिक्शनरी के अंदर दो वैल्यूज़ ली हैं, एक की वैल्यू पेयर होगा मोबाइल नेम से और एक की वैल्यू पेयर होगा प्राइस से। तो जब भी हमने मोबाइल नेम को असेस करना है तो वो की के थ्रू असेस करेंगे, वो कोडिंग के अंदर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप यूज़ कर सकते हैं। तो इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ कमांड सी से और कमांड वी से यहाँ पे पेस्ट करते हैं, और यहाँ पे मैं जो फाइव एलिमेंट्स हैं वो ऐड कर देता हूँ। तो यहाँ पे मोबाइल का नेम चेंज कर देते हैं, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ आईफोन एस सी ट्वेंटी ट्वेंटी और इसका प्राइस जो है थर्टी फाइव थाउजेंड कर देते हैं। अब हमने थर्ड जो मोबाइल नेम है वो लिखना है, यहाँ पे रेडमी 9 प्रो, और इसका भी जो प्राइस है वो यहाँ पे मैं ट्वेल्व थाउजेंड कर देता हूँ। अब हमने यहाँ पे जो फोर्थ एलिमेंट है एरे का वो यहाँ पे डिक्शनरी के थ्रू ऐड करते हैं एफ ट्वेंटी, और इसका जो प्राइस है वो लिख देते हैं सेवनटीन थाउजेंड। अब हमने फिफ्थ एलिमेंट जो एरे का वो ऐड करना है, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, कोई भी मोबाइल का नेम लिख सकते हैं सैमसंग एम ट्वेंटी, और इसका भी जो प्राइस है वो यहाँ पे हम लिख देते हैं थर्टीन थाउजेंड। तो चलिए फ्रेंड्स स्टूडेंट, इस तरीके से आप काफ़ी सारे एलिमेंट्स जो हैं एज ए डिक्शनरी वो ऐड कर सकते हैं एरे के अंदर। तो हमारा जो डेटा मॉडल है वो बिल्कुल तरीके बिल्कुल सही तरीके से रेडी है। अब हमने जो हमारे पास मेथड्स अवेलेबल हैं U I U I table view controller के अंदर, वो हमने यहाँ पे यूज़ करने हैं ताकि डेटा को हम प्रॉपरली टेबल के अंदर डिस्प्ले करवा पाएँ। तो फ्रेंड्स Students, आपको मैं एक मेन डिफरेंस बता देता हूँ टेबल व्यू और यहाँ पे TableViewController के अंदर। तो जब भी आपने टेबल व्यू सिंपल यूज़ करना है ऑब्जेक्ट, तो वहाँ पे आपको काफ़ी सारी कॉन्फ़िगरेशंस, काफ़ी सारे प्रोटोकॉल आपको वहाँ पे ऐड करवाने पड़ेंगे। मगर जैसे ही आप UI TableViewController को यूज़ करेंगे तो आपको डेलीगेट्स भी सेट करने की ज़रूरत नहीं है, आपको प्रोटोकॉल्स को लिखने की ज़रूरत नहीं है। ऑटोमेटिकली जो है बाय डिफ़ॉल्ट जो सेटिंग्स हैं वो सारी ये क्लास जो है प्रोवाइड करती है। तो आपको जैसे जैसे इम्प्लीमेंटेशन की ओर बढ़ेंगे आप देख पाएंगे कैसे आप प्रैक्टिकली इनको जो है डिफ्रेंशिएट करते हैं टेबल व्यू कंट्रोलर और टेबल व्यू को। तो अब हमने जो नंबर ऑफ रोज़ यहाँ पे नंबर ऑफ सेक्शंस पहले यहाँ पे डिफाइन करने हैं वो है एक ही सेक्शन हम यूज़ करेंगे तो रिटर्न करेंगे वन। इसी तरीके से नंबर ऑफ रोज़ कितनी होंगी आपके टेबल व्यू के अंदर, कहने का मतलब स्क्रोलिंग आइटम्स कितनी होंगी वो हम लेंगे। मोबाइल जो हमारे पास मोबाइल लिस्ट एरे है उसके जितने भी एलिमेंट्स होंगे उनको काउंट के थ्रू जो है असेस करेंगे और उतनी रोज़ जो है वो हम क्रिएट करेंगे। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप है सेल को क्रिएट करना है। तो सेल को क्रिएट करने के लिए सेल फॉर रो एट इस तरीके का जो पैरामीटराइज मेथड हमारे पास टेबल व्यू के नाम से अवेलेबल है उसके अंदर हम कोडिंग करेंगे। तो कोडिंग आपने कैसे करनी है, सबसे पहले आपने यहाँ पे लेना है लेट सेल और इसको किस टाइप का लेना है, यूआई टेबल व्यू सेल, और इसको मैं ऑप्शनल कर देता हूँ। अब हमने यहाँ पे टेबल व्यू ऑब्जेक्ट के थ्रू यहाँ पे एक मेथड को कॉल करना है डी क्यू रीयूजेबल सेल, और यहाँ पे सेल का जो नेम हमने यूज़ किया था आपको मैंने बताया था सेल का आइडेंटिफायर मैं यूज़ कर रहा हूँ सेल, तो उसी आइडेंटिफायर का जो नेम है वो हमने यहाँ पे लिखना है। जो नेम आपने यूज़ किया होगा आपने वो वाला नेम यहाँ पे लिखना है। तो चलिए अब हमारा जो नेक्स्ट स्टेप है वो है इस सेल के थ्रू हमने उसका जो बाय डिफ़ॉल्ट टाइटल वाला लेबल है वो उसको असेस करना है। तो यहाँ पे लिखेंगे टेक्स्ट लेबल, उसी तरीके से उसका टेक्स्ट जो प्रॉपर्टी है उसको असेस करेंगे। अब हमने मोबाइल एरे जो हमारी अवेलेबल है उसके अंदर जो एलिमेंट कौन सा असेस करना है वो यहाँ पे उसका एलिमेंट नंबर इंडेक्स पाथ दो डॉट रो के थ्रू असेस करेंगे। जो भी सेल का नंबर होगा, जैसे जीरोथ सेल से स्टार्ट होगा टेबल व्यू, तो जीरोथ एलिमेंट मोबाइल एरे में से, मोबाइल लिस्ट एरे में से आएगा, उसको हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। और साथ में डिक्शनरी का कौन सा एलिमेंट यूज़ करना है तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ उसकी की वैल्यू, कहने मत सॉरी की यूज़ करनी है तो की यहाँ पे मैं लिख देता हूँ मोबाइल नेम, और उसको एज ए कन्वर्ट कर देते हैं हम, कंडीशनल कन्वर्जन यहाँ पे लगाएंगे स्ट्रिंग की फॉर्म के अंदर। तो चलिए अब हमारा जो सेकंड स्टेप है वो यहाँ पे सेल के अंदर जो सब टाइटल वाला जो लेबल है उसको बाय डिफ़ॉल्ट असेस करना है, तो डिटेल टेक्स्ट लेबल जो है उसकी जो एलिमेंट है वो असेस करना पड़ेगा, उसकी टेक्स्ट प्रॉपर्टी को असेस करेंगे। और यहाँ पे मोबाइल लिस्ट के थ्रू जो हमारी एरे है उसके कौन से एलिमेंट को असेस करेंगे, इंडेक्स पाथ डॉट रो के थ्रू उसके एलिमेंट को असेस करेंगे। जित जो जो भी रो नंबर होगा टेबल व्यू का उसी के अकॉर्डिंगली एलिमेंट जो है हमारी एरे में से आएगा। और इसका कौन सा डिक्शनरी का जो की है उसको असेस करना है तो यहाँ पे मैं प्राइस दे देता हूँ। और इसकी जो कन्वर्जन है यहाँ पे हमने डायरेक्टली करनी है इंटीजर में।
तो चलिए इसके इंटीजर में कन्वर्जन कर देते हैं और बाद में इसको जो है स्ट्रिंग के अंदर कन्वर्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैं ब्रैकेट्स लगा देता हूँ ताकि इंटीजर को हम यहाँ पे स्ट्रिंग के अंदर कन्वर्ट कर पाएँ, क्योंकि हमने टेक्स्ट प्रॉपर्टी को सेट करना है तो वो किस तरीके की वैल्यू एक्सेप्ट करती है, स्ट्रिंग टाइप की वैल्यू। तो अब हमने नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, हमने यहाँ पे जो है यहाँ पे हमने रिटर्न करना है सेल और इसको अनरैप कर देते हैं, फोर्सली अनरैप कर देते हैं एक्सक्लेमेशन साइन से, क्योंकि हमने यहाँ पे जो सेल लिया था वो एज ए ऑप्शनल जो ऑब्जेक्ट है वो क्रिएट किया था। तो फ्रेंड्स Students यहाँ पे जो हमारी कोडिंग है वो प्रॉपरली हो चुकी है। तो चलिए एक बार इस प्रोजेक्ट को हम रन करके देखते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सिमुलेटर के अंदर मेरी जो प्रोसेसिंग है वो शुरू हो चुकी है। तो ऐप जो है सिमुलेटर के अंदर इंस्टॉल होने के बाद प्रॉपरली जो डेटा है वो टेबल व्यू कंट्रोलर की हेल्प के साथ डिक्शनरी एरे में से असेस होने के बाद यहाँ पे डिस्प्ले हो चुका है। तो फ्रेंड्स Students इस तरीके के इस तरीके से आप ये वाली जो एग्जांपल हैं वो बहुत ही ईजिली डेवलप कर पाएंगे अपने मैक मैक का जो आपका लैपटॉप है, चाहे वो मैकबुक एयर हो चाहे मैकबुक प्रो हो, तो उसमें आप इसको XCode के अंदर ईजिली डेवलप कर पाएंगे। फ्रेंड्स Students अगर आपको आज की एग्जांपल के बारे में नॉलेज मिल चुकी है तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर इस चैनल के ऊपर आप और भी वीडियो ट्यूटोरियल्स इसी तरीके से देखना चाहते हैं तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हमें जाते जाते कमेंट करके बताएंगे आप अपकमिंग वीडियो किस टॉपिक के रिलेटेड इस चैनल के ऊपर चाहते हैं। तो thanks friends for watching our videos.